आज की recipe है palak paneer pulao, जो बहुत ही टेस्टी और यमी बना था। देखिए कैसे खिले खिले चावल बने। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच घी डालेंगे, एक दो तेजपत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ा सा हरी इलायची, ब्लैक पेपर और लौंग, थोड़ा सा जीरा मैंने डाला है। इन सबको डालने के बाद थोड़ा सा भूनेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और लहसुन भी डालेंगे। इन्हें भी हमें भूनना है। हल्का सा भून जाने के बाद बारीक कटा हुआ मैंने एक प्याज डाला है, इसको भी हमें भूनना है। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, नहीं तो पुलाव का कलर चेंज हो जाएगा, हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा प्याज। अब हम इसमें डालेंगे मटर, शिमला मिर्च और बीन्स। इन सबको डालने के बाद मैंने भुना है। आप चाहे अपनी पसंद की और भी कुछ सब्जियां डाल सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। इस जब ये हल्का सा भुन जाएगा उसके बाद मैंने यहाँ एक बंच पालक का लिया है, उसको अच्छे से वॉश करके बारीक काट के इसमें डाला है। पालक डालने के बाद हल्का सा इससे पानी रिलीज़ हो जाएगा। हमें तब तक भूनना है जब तक पालक अच्छे से ड्राई ना हो जाए, बिल्कुल भुन ना जाए, बिल्कुल इस तरह से। पालक अच्छे से भुनेगा तो उसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चावल लिया है, बासमती राइस मैंने लिया है, आप चाहे कोई भी चावल ले सकते हैं अपनी पसंद का। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच मैंने यहाँ पे ये सब्जी मसाला और एक चम्मच मैंने बिरयानी मसाला डाला है। बिरयानी मसाला डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, एक बार ट्राई करके देखिएगा। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ मत करिएगा, नहीं तो पुलाव जो है वो बहुत मसाले मसालेदार लगता है। इस तरह से हमें भूनना है। ये देखिए चावल जो है वो हल्का सा भुन जाने के बाद मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चावल लिया था, तो तीन कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पानी लिया है, क्योंकि हमने इसमें सब्जियाँ भी डाली इसलिए थोड़ा पानी ज़्यादा डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढककर छोड़ देंगे। ये पक रहा है तब तक हम पनीर लेंगे। पनीर पे थोड़ा सा नमक, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। 10 मिनट के बाद मैंने पैन में ये पनीर को डाल दिया है। पनीर को हमें दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। आप थोड़ा गैस का फ्लेम तेज़ रखिए, इससे क्या हम क्योंकि पनीर बहुत ज़्यादा कुक करना नहीं होता है, हल्का सा बस दोनों साइड कलर आ जाए इतना ही करना है। ये देखिए हमारा पनीर जो है वो दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। बिल्कुल इस तरह से आपको पनीर दिखना चाहिए। ये देखिए कितना टेस्टी और यमी लग रहा है ना पनीर। इसके बाद उसी पैन में मैंने थोड़ा सा काजू डाला है। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, डाल के भून लीजिए। इसके बाद ये देखिए हमारा पुलाव जो है वो 80% कुक हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पनीर और हमने जो भूना था काजू वो डाल देंगे। डालकर ढक कर इसे पाँच मिनट और पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद ये हमारा palak paneer pulao जो है वो बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है और कलर भी बिल्कुल ग्रीन नहीं है। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसमें पालक भी डाला है। इतना टेस्टी और यम्मी बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए इसको और बना कर देखिए कि कितना अच्छा बनता है। पालक का मौसम है, ज़रूर ट्राई करिए।